ये कक्षा आठ कक्षा आठ सामाजिक विज्ञान के एक पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक व्यवस्था तीन। तो इसके अध्याय दो हम लोग देखने वाले हैं भारतीय संविधान के आधारभूत मूल्य। तो भारतीय संविधान के आधारभूत मूल्य के यहाँ पर जितने भी प्रकार के बहुविकल्पी प्रश्न जिसे हम लोग कहते हैं एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस, तो सभी क्वेश्चंस आपको इस वीडियो पर मैं करवाने वाला हूँ। आपको मैं सभी क्वेश्चंस बारीकी से अच्छी तरीके से आपको मैं समझाऊंगा और यहाँ पर कुछ हम लोग objective questions fill in the blank वाले क्वेश्चन भी देखेंगे ताकि आपको मैं अच्छी तरीके से तैयारी करवा सकूं। तो चलिए हम लोग फटाफट से देर ना करते हुए शुरू करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पहला प्रश्न है, भारत एक संप्रभु राष्ट्र बना था। देखिए भारत एक संप्रभु राष्ट्र जो है अभी हमारे 26 जनवरी 1950 में बने थे। कब बने थे? 26 जनवरी 1950। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन में जो है कहीं भी आपको 26 जनवरी 1950 नहीं दिख रहा है, तो ऑप्शन यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है। तो यहाँ पर जो है हमारा होना चाहिए 26 जनवरी 1950। तो एक आपको मैं करेक्शन कर देता हूँ यहाँ पर, ये वाला देखिए, ये वाला, क्योंकि यहाँ पर 1950 पहले से लिखा हुआ है और इस जगह पर बस बना देते हैं 26 जनवरी, आप लोग बना लीजिए, लिख दीजिए, तो हमारा जो है करेक्शन हो जाएगा। ठीक है, इस जगह पर आपको क्या लिखना है, 26 जनवरी लिखना है। क्या लिखना है, 26 जनवरी। तो आप लोग लिख लीजिएगा। ठीक है, तो इस प्रकार 26 जनवरी 1950 में जो है वे हमारे क्या बने थे, वे हमारे संप्रभु राष्ट्र बने थे। ठीक है, तो ये हमारा होगा इसका आंसर 1950। ठीक है ना, चलिए, तो इस प्रकार से आपको पता चल गया एक नंबर का होगा हमारा 26 जनवरी 1950। अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या दो। देखिए दो नंबर प्रश्न हमारा है कि भारत में प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। देखिए भारत में प्रथम राष्ट्रपति जो है वे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और यदि यहाँ पर पूछा रहता कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन होते हैं। ठीक है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो ये हमारे कौन थे, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे। लेकिन यहाँ पर बोला गया प्रथम राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति कौन है, तो कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है हमारी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। यदि यहाँ पर एक क्वेश्चन रहता है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री हमारा होता जवाहरलाल नेहरू। और यदि यहाँ पर क्वेश्चन रहता है भारत के प्रथम गृह मंत्री, तो भारत के प्रथम गृह मंत्री हमारे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ठीक है, तो भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या, question number three. Three number question यहाँ पर बोला गया कि भारतीय भारतीय गणराज्य में सर्वोच्च संवैधानिक पद है। देखिए भारतीय गणराज्य में सर्वोच्च संवैधानिक पद जो है वह राष्ट्रपति का है, यानी कि इधर हमारा ऑप्शन नंबर ए में राष्ट्रपति लिखा गया है, तो ये वाला हमारा सही हो जाएगी। देखिए राष्ट्रपति जो है भारत के प्रथम नागरिक भी होते हैं। ठीक है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत के प्रथम नागरिक कौन होते हैं, तो राष्ट्रपति हो गया। और भारतीय गणराज्य में सर्वोच्च संवैधानिक पद जो है वे राष्ट्रपति का है, तो यहाँ पर ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया। ठीक है, अब लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं।
ये आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं question number four. Question number four यहाँ पर कहा गया है कि भारतीय राष्ट्रपति का चुनाव किस विधि से होता है। देखिए, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव जो है वे अप्रत्यक्ष रूप से होता है, तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष अनुपातित रहे तो ये वाला आपको टिक लगाना है। तो अप्रत्यक्ष अनुपातित जो है अभी हमारा ऑप्शन नंबर डी है, जो कि हमारे क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर लिखा गया है अप्रत्यक्ष अनुपातित। ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन जो है वे हमारे क्या है, सही है। याद रहेगा आपको, भारतीय राष्ट्रपति का चुनाव किस विधि से होता है, अप्रत्यक्ष अनुपातित विधि से होता है। अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, question number five. Five number question यहाँ पर देखिए, राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है। तो आपको यहाँ पर बताना है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल जो है वे कितने वर्षों का होता है। ठीक है, तो राष्ट्रपति के कार्यकाल जो है वे पाँच वर्षों का होता है, तो यानी कि बी वाला ऑप्शन जो है वे हमारी क्या है, सही है। ठीक है, पाँच वर्षों का। अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या छः नंबर प्रश्न में कहा गया है कि भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। देखिए, भारत का बिस्मार्क जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहते हैं, क्योंकि इन्होंने ही हमारे सभी भारत के जितने भी राज्य हैं सभी को मिलाया था आपस में। तो वे हमारे क्या होगा, इसका आंसर जो है वे हमारे क्या होगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो यहाँ पर वल्लभ भाई पटेल लिखा गया है, तो यही हमारे क्या हो जाएगी, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ए वाला जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, तो भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है, वल्लभ भाई पटेल को भी, पटेल को ही कहा जाता है, वल्लभ भाई पटेल को, और इन्हें जो है लौह पुरुष भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये आप लोग को याद रखना है। अगला हम लोग देखें question number seven. Seven number question यहाँ पर देखिए कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। चलिए, ये तो आपको मैंने पहले बताया और ये आपको तो याद भी है। तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, यानी कि इधर हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है अभी हमारे क्या हो जाएगी, सही हो जाएगा। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या आठ। आठ नंबर यहाँ पर देखिए, जो चीज़ आपको मैंने कुछ देर पहले भी बताया वही वाला क्वेश्चन, उसी प्रकार क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। देखिए, लौह पुरुष के नाम से सरदार वल्लभ भाई पटेल को जो है लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वे हमारी क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी, वल्लभ भाई पटेल लिखा गया है, तो यही वाला हमारा ऑप्शन हो जाएगा। लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है तो वल्लभ भाई पटेल को। आखिर लौह पुरुष के नाम से क्यों जाना जाता है, तो इसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। ठीक है, देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है जब वकालत कर रहे होते हैं और उनके पत्नी जो है बहुत बीमार रहती है, हॉस्पिटल में भर्ती रहती है और हॉस्पिटल में रहती है, तो अचानक से उसे जब वकालत कर रहे होते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो उसे एक चिट्ठी आता है और उसमें लिखा रहता है कि आपकी पत्नी का देहांत हो गया। लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल बिल्कुल भी भावुक नहीं होते हैं और वे अपने केस को लड़ते रहते हैं, वे वकालत करते रहते हैं। इन्हीं इसीलिए जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो लौह पुरुष के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, यानी कि ये वाला ऑप्शन इसका हमारा सही है, ठीक है। अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। ये नौ नंबर प्रश्न, नौ नंबर प्रश्न यहाँ पर है कि मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। देखिए मिसाइल मैन के नाम से जो है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को जाना जाता है, ठीक है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो है वे हमारे आ, हमारे राष्ट्रपति भी थे और राष्ट्रपति थे, साथ ही साथ वैज्ञानिक भी थे, ठीक है। और मिसाइल का परीक्षण इन्होंने ही किया था पहले, तो एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। तो यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है इसका हमारे बिल्कुल क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, ठीक है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन को। टेन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कि भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? देखिए भारत के प्रथम गृह मंत्री जो है वे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसे हम लोग बिस्मार्क भी कहते हैं, भारत का बिस्मार्क, और इसे लौह पुरुष भी कहते हैं, ठीक है। तो यह ये वाला ऑप्शन जो है, ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल क्या हो जाएगी, सही हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। चलिए अगला गृह मंत्री थे प्रथम, भारत के गृह मंत्री, प्रथम गृह मंत्री। अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। 11 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कि किस अनुच्छेद में भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है? तो भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है वे अनुच्छेद 19 में है। किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 19, याद रखिएगा, भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता तो वे हमारी क्या हो जाएगी, अनुच्छेद 19 में। इसमें सभी व्यक्ति को भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दिया गया, तो किसमें, अनुच्छेद 19 में, ठीक है। चलिए तो याद रखिएगा आप लोग। अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यानी कि बारह नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिए, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तिरंगा, लाल किला, अशोक स्तंभ, इंडिया गेट। देखिए भारत का राष्ट्रीय चिन्ह जो है वे अशोक स्तंभ है, ठीक है। और अशोक स्तंभ से ही अशोक चक्र को लिया गया, जो कि आप लोग तिरंगा के बीचों बीच में देखते हैं चक्र, वे हमारा अशोक चक्र है। तो अशोक चक्र कहाँ से लिया गया? अशोक स्तंभ से लिया गया है। तो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो अशोक स्तंभ है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला हम लोग क्वेश्चन देखें क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यानी कि तेरह नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिए कि समानता के सिद्धांत के आधार पर किसको दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। देखिए समानता के आधार पर किसको छुआछूत जो है इसको हमारे दंडनीय अपराध घोषित किया गया, तो यानी कि ए वाला ऑप्शन जो सही हो जाएगी, छुआछूत, ठीक है। तो छुआछूत जो है वे इसको दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। तो समानता के सिद्धांत के आधार पर किसको दंडनीय अपराध घोषित किया गया? छुआछूत, क्योंकि भारत में जो है सभी को समान अधिकार है, ठीक है, समानता का अधिकार है। तो यहाँ पर इसको जो है वे दंडनीय अपराध घोषित किया गया, छुआछूत को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। तो समानता के सिद्धांत के आधार पर किसको दंडनीय अपराध घोषित किया गया? तो छुआछूत होगा इसका, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जितने भी एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन थे वो हो गया। अभी हम लोग कुछ यहाँ पर और भी क्वेश्चन को देखते हैं ताकि आपको मैं अच्छी तरीके से तैयारी करवा सकूँ।
यहाँ पर है कि ब्लैंक को भारत एक संप्रभु राष्ट्र बन गया। देखिए भारत एक संप्रभु राष्ट्र जो है वे हमारा कब बना था? 26 जनवरी 1950 में। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है? यहाँ पर आपको लिखना है 26 जनवरी, लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है, 26 जनवरी 1950। तो आप लोग पूरा अच्छी तरीके से आप लोग लिखिएगा, 26 जनवरी 1950 को जो है वह हमारा भारत एक संप्रभु राष्ट्र बन गया, ठीक है। ख को देखते हैं, ख हमारा देखिए भारत का संविधान किसी धर्म या पंथ को प्रोत्साहन ब्लैंक है। तो यहाँ पर ब्लैंक की जगह क्या होगी? देखिए भारत का संविधान जो है अ, हमारी सम, समानता का बात करता है, ठीक है। तो यानी किसी भी धर्म या फिर पंथ को प्रोत्साहन देता है क्या? नहीं देता है, बिल्कुल भी नहीं देता है, ठीक है। तो भारत का संविधान किसी धर्म या पंथ को प्रोत्साहन नहीं देता है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है? सिंपल आपको लिखना है नहीं देता है। यहाँ पर क्या लिखना है? नहीं, नहीं, ठीक है, न हमद्रिगी ही, और फिर लिख देना आपको देता, क्या लिखना है? देता, ठीक है। और है तो लिखा है पहले से, तो नहीं देता, यही हो जाएगा इसका आंसर। ग हमारा देखिए, ग हमारा है कि भारत एक डैश देश है, मतलब ब्लैंक देश, खाली जगह है आपको बताना है। भारत एक कैसा देश है? तो भारत एक हमारा लोकतांत्रिक देश है। कैसा देश है? लोकतांत्रिक। तो यहाँ पर आपको लिखना है लोकतांत्रिक, ठीक है, आप लोग लिख दीजिएगा लोकतांत्रिक। तो भारत एक जो है वह हमारा कैसा देश है? लोकतांत्रिक देश है, ठीक है। चलिए तो ग हो गया। अब हम लोग घ को देखते हैं। देखिए घ हमारा प्रश्न है कि ब्लैंक वी लोकसभा गठित करने के लिए 2014 में चुनाव हुए थे। देखिए यहाँ पर हमारी जो है वह हमारा क्या होगा इसका आंसर? इसका हमारा होगा सोलहवीं लोकसभा गठित करने के लिए 2014 में चुनाव हुए थे। तो सोलहवीं यहाँ पर होगा, क्या होगा? सोलहवीं। तो यहाँ पर आपको सिर्फ सोलह लिखना है, क्या लिखना है? सोलह, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखना है सोलह, वी तो लिखा है, तो सोलहवीं लोकसभा गठित करने के लिए 2014 में चुनाव हुए थे, ठीक है। तो घ का आपको आंसर पता चल गया। अब हम लोग इसी प्रकार से और कुछ देख लेते हैं प्रश्न। समानता के सिद्धांत के आधार पर ब्लैंक को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। तो किसको दंडनीय अपराध घोषित किया गया? तो वह हमारे क्या कि छुआछूत। क्या होगी? छुआछूत, यानी कि चौ का जो है छुआछूत हो गया। तो यहाँ पर आपको छुआछूत लिखना है इस जगह पर, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं छुआछूत यहाँ पर ऐसे आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर चौ देख सकते हैं, चौ का आंसर यहाँ दिया गया है, क्या हो गया? छुआछूत, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला देखते हैं। अगला हमारा है कि अनुच्छेद ब्लैंक के अंतर्गत सभी नागरिकों का यह कर्तव्य है कि भारत की संप्रभु, संप्रभुता, एकता व अखंडता की रक्षा करें। तो हमारा अनुच्छेद किसमें? अनुच्छेद इक्यावन में, अनुच्छेद इक्यावन क में, अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत जो है, तो इसका हमारे आंसर होगा यहाँ पर अनुच्छेद के जगह, यहाँ अनुच्छेद के बाद यहाँ ब्लैंक जो है वहाँ पर होगा इक्यावन क, ठीक है। क्या यहाँ क्या होगा यहाँ पर? इक्यावन क, ठीक। तो इक्यावन क के अंतर्गत सभी नागरिकों का यह कर्तव्य है कि भारत की संप्रभुता, एकता व अखंडता की रक्षा करे। तो इस प्रकार से आपको मैंने यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस बताए, ठीक है, सभी क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से क्या करना है, तैयारी करना है। और इन सभी क्वेश्चंस को, इन सभी प्रश्नों को आप लोग अपने कॉपी में भी लिख लीजिए, लिख लीजिएगा। बस तब अभी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।